नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर और हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सिंगापुर और मलेशिया दोनों ही टीमों के बीच खेले जाने वाले तीसरे और फाइनल t20 मुकाबले के बारे में। दोस्तों, इस मुकाबले से पहले दोनों ही टीमें दो बार आमने सामने हो चुकी हैं, दोनों ही टीमें एक एक मुकाबला जीत चुकी हैं। अब यहाँ से देखें किस टीम का पलड़ा भारी है, तो इसके लिए दोस्तों पहले नजर डालते हैं इनके रिसेंट फॉर्म के ऊपर। सिंगापुर ने पिछले जो पाँच मुकाबले खेले हैं उनमें से चार मुकाबले जीते हैं, एक मुकाबले में हार मिली है। वहीं अगर बात करें मलेशिया के बारे में तो पांच मुकाबले इन्होंने भी खेले हैं, मात्र एक ही मुकाबले में जीत मिली है और चार मुकाबलों में इन्हें हार मिली है। यदि बात करें दोनों ही टीमों के हेड टू हेड मुकाबलों के बारे में तो चार बार ये दोनों ही टीमें आमने सामने हो चुकी हैं, जिनमें से तीन बार सिंगापुर ने जीते हैं और दोस्तों एक बार सिर्फ मलेशिया ने मैच को जीता है। अब यहाँ से पिक्चर एकदम क्लियर है कि आज के मुकाबले में दोस्तों आराम से कह सकते हैं हम सिंगापुर का पलड़ा भारी रहने वाला है और इसी के फेवर में आपको आज अपनी टीम तैयार करनी है। दोस्तों अब बात करें आगे बढ़ने से पहले एक बार नजर डालते हैं दोनों ही टीमों के बैटिंग ऑर्डर पर। इससे दोस्तों टीम बनाने में हमें काफ़ी ज़्यादा मदद मिलने वाली है। सबसे पहले यदि बात करें अपन मलेशिया की बैटिंग ऑर्डर के बारे में तो वीरनदीप के संग जुल्फिरे दोस्तों ये ओपन करने वाले हैं। नंबर तीन पर अहमद फैज, नंबर चार पर सैयद अजीज और नंबर पाँच पर दोस्तों शयादत आने वाले हैं। छठवें नंबर के बल्लेबाज मुनियंडी और नंबर सात के बल्लेबाज खेजर हयात रहने वाले हैं। दोस्तों आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जब आप टीम बनाएंगे तो इसके लिए आपको मदद मिलने वाली है। अब बात करें यदि सिंगापुर के बारे में तो दोस्तों अरित दत्ता और चंद्रमोहन दोनों ही ओपन करने वाले हैं। गंजवी नंबर तीन, मनप्रीत सिंह नंबर चार और दोस्तों जनक प्रकाश नंबर पाँच पर बैटिंग करने आएंगे। इसके अलावा छठवें, सातवें और आठवें नंबर के बल्लेबाज परन सुनील और महबूब रहने वाले हैं। आप सिंगापुर के बैटिंग ऑर्डर का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये आपके लिए दोस्तों मददगार साबित होने वाला है। अब बात करते हैं अपन दोस्तों ग्राउंड के बारे में, तो जो पिछले दोनों मुकाबले खेले गए हैं उसी ग्राउंड पर ये वाला मुकाबला भी खेला जाएगा। दोस्तों एवरेज स्कोर की बात करें तो वन फिफ्टी सेवन आपको इस स्कोर के आसपास रन दिखने वाले हैं। ऐसे में सिंगापुर पहले बैटिंग करता है तो ये स्कोर आपको एक सौ सत्तर के आसपास भी दिख सकता है। दोस्तों अब बात करें तो मिडिल ऑर्डर के जो बल्लेबाज हैं ना वही आपको ज़्यादातर स्कोर कर कर दे रहे हैं और बॉलिंग में देखें तो स्पिनर यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा विकेट निकाल रहे हैं। तो दोस्तों आप स्पिनरों को ज़्यादा प्रेफरेंस अपनी टीम में दीजिएगा। तो शुरुआत करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से, लेकिन उससे पहले दोस्तों फाइनल अपडेट के लिए आपको TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन करना पड़ेगा। डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक मिलेगा, क्योंकि दोस्तों तीसरा मुकाबला है, थोड़े बहुत यदि फेरबदल होते हैं तो इसकी जानकारी हम TELEGRAM CHANNEL पर आपके लिए प्रोवाइड कराने वाले हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। ये वीडियो दोस्तों आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा। तो शुरुआत करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन के साथ में। सबसे पहले दोस्तों आपको दिख रहे हैं वीरनदीप सिंह। दोस्तों अपनी टीम के लिए लगातार ये बल्लेबाज ओपन कर रहा है। दोस्तों पहले मुकाबले में जीरो पर आउट हुए हैं और दूसरे मुकाबले में अठारह रन इन्होंने बनाए हैं, लेकिन हम इसी बल्लेबाज को अपनी टीम में शामिल करने वाले हैं क्योंकि दोस्तों पहले मुकाबले में इन्होंने तीन ओवर फेंके कोई विकेट नहीं मिला और दूसरे मुकाबले में दो ओवर फेंके कोई विकेट नहीं मिला।
यानी ये विकेट कीपर नहीं है, ऑलराउंडर परफॉर्मेंस करते हैं। इसलिए दोस्तों वीरनदीप सिंह के साथ ही हम यहाँ से जाने वाले हैं। अब बात करेंगे सिंगापुर के मनप्रीत सिंह के बारे में। तो दोस्तों मिडिल ऑर्डर में ये बल्लेबाज बल्लेबाजी कर रहा है। दोस्तों ग्रैंड लीग में आप इसे जरूर ट्राई करें, क्योंकि अभी तक देखा गया है मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाजों को ही यहाँ पर काफ़ी मतलब मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज ही रन कर रहे हैं, तो ऐसे में आपके लिए ये फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। यदि आप यहाँ से एक ही प्लेयर लेते हैं, खासतौर पर हेड टू हेड स्मॉल लीगों में, तो आप वीरनदीप सिंह को अपनी टीम में शामिल करें। बाकी मनप्रीत सिंह आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहने वाला है। दोस्तों पांचवें और चौथे नंबर पर ये बल्लेबाजी कर रहे हैं। पहले मुकाबले में आठ रन और दूसरे मुकाबले में छब्बीस रन इनके द्वारा बनाए गए हैं। अब बात करें तीसरे दोस्तों अहमद हफीज़ के बारे में, तो छठवें नंबर पर बल्लेबाजी कर रहे हैं, मलेशिया के लिए खेलते हैं। पहले मुकाबले में नौ रन बनाए हैं और दूसरे मुकाबले में इनकी बैटिंग नहीं आई है, यानी यहाँ से देखें तो इन दोनों में से आप किसी एक प्लेयर को अपनी टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। अब बात करेंगे बल्लेबाजों के बारे में। दोस्तों अहमद फैज़ नंबर तीन पर ये बल्लेबाजी करते हुए आपको दिखने वाले हैं। पहले मुकाबले में सत्ताईस और दूसरे मुकाबले में पैंतीस रन बनाए हैं। दोस्तों एवरेज स्कोर कर रहे हैं, इसका मतलब आराम से आप इन्हें अपनी टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। अब बात करेंगे गजनी गजनबी के बारे में। दोस्तों गजनबी नंबर तीन पर ये बैटिंग करते हुए आपको दिखने वाले हैं सिंगापुर के लिए। पहले मुकाबले में तीस और दूसरे मुकाबले में छः रन इन्होंने बनाए हैं। दोस्तों आप कोशिश करिएगा कि बल्लेबाजी सेक्शन से आप लगभग तीन से चार ही प्लेयरों को टीम में शामिल करें, क्योंकि ऑलराउंडर सेक्शन में कम से कम तीन प्लेयर आपको जरूर लेने पड़ेंगे, क्योंकि यही दोस्तों ग्रैंड लीग और हेड टू हेड लीग में मेन परफॉर्मेंस करने वाले हैं। दोस्तों गजनबी के बाद आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे चंद्रमोहन के बारे में। चंद्रमोहन अपनी टीम के लिए ओपन कर रहे हैं, इसलिए दोस्तों पहले मुकाबले में दस और दूसरे मुकाबले में सोलह ही रन बना पाए हैं। अब ऐसे में देखें सिंगापुर का ये बल्लेबाज है, यानी टीम अच्छी है दोस्तों, सिंगापुर का बल्लेबाज है, इसलिए आप सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग में इन्हें कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई कर कर चल सकते हैं। बाकी हेड टू हेड टीम से आप इनको ड्रॉप कर कर चलें। बात करेंगे दोस्तों हयात दरानी के बारे में। बहत्तर परसेंट लोगों ने अपनी टीम में इन्हें शामिल किया है। दोस्तों ये प्लेयर पहले मुकाबले में आठवें और दूसरे मुकाबले में सातवें नंबर पर बैटिंग करने आया था और दोनों ही मुकाबलों में पंद्रह पंद्रह रन इन्होंने बनाए हैं। पर अच्छी बात यह है कि दोनों ही मुकाबलों में इन्होंने बॉलिंग की है और दूसरे मुकाबले में चार ओवर फेंकने के बाद दो विकेट टीम के लिए निकाले हैं। अब दोस्तों ऑलराउंडर परफॉर्मेंस कर रहा है, इसलिए हेड टू हेड टीम के लिए ये प्लेयर इंपॉर्टेंट हमारे लिए होने वाला है। नीचे बढ़ते हैं और बात करते हैं नवीन परन के बारे में। छः परसेंट लोगों ने टीम में शामिल किया है। दोस्तों मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी कर रहे हैं। पहले मुकाबले में तेरह और दूसरे मुकाबले में पच्चीस रन इन्होंने बनाए हैं। छठवें नंबर पर दूसरे मुकाबले में इन्होंने बैटिंग की थी, इसलिए आप हेड टू हेड टीम से इनको ड्रॉप करें, क्योंकि छठवां नंबर सिंगापुर टीम के लिए दोस्तों थोड़ा नीचे आ जाता है, यानी ज़्यादा मौका इनको नहीं मिलेगा। लेकिन आप ग्रैंड लीग में इनको लेकर चल सकते हैं। यदि सिंगापुर पहले बल्लेबाजी करता है तो आप इस प्लेयर को प्रेफरेंस दे सकते हैं। बात करेंगे दोस्तों जुल्क फिले के बारे में। छब्बीस परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है, दोनों ही मुकाबलों में ओपन किया है। दोस्तों जैसा कि हम बता रहे हैं टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज इतना स्कोर नहीं कर पा रहे हैं, एक मुकाबले में जीरो पर भी आउट हुए हैं, हालांकि एक मुकाबले में बाईस रन इन्होंने बनाए हैं।
बात करेंगे दत्ता के बारे में। दोस्तों दत्ता सिंगापुर के लिए ओपन कर रहे हैं, दोनों ही मुकाबलों में ओपन किया है। पहले मुकाबले में एक और दूसरे मुकाबले में मात्र ग्यारह रन इन्होंने बनाए हैं। अब देखें ऑलराउंडर सेक्शन से दोस्तों यहाँ से आपके लिए काफ़ी प्लेयर ऐसे मिलने वाले हैं जिन्हें आप अपनी टीम में आराम से शामिल कर कर चल सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करने वाले हैं अपन मुनिंडिया के बारे में। दोस्तों ये एक ऐसा प्लेयर है जो कि राइट टाइम फास्ट बॉलिंग करता है, यानी फास्ट बॉलरों को इतनी मदद नहीं मिल रही है, इसलिए दोस्तों पहले मुकाबले में दो ओवर फेंके कोई विकेट नहीं और दूसरे मुकाबले में इनसे बॉलिंग नहीं करवाई गई है। वहीं बात करें बैटिंग के बारे में तो पहले मुकाबले में सातवें नंबर पर उतरकर दो सौ चालीस रनों की पारी खेली और दूसरे मुकाबले में मात्र दोस्तों एक रन इन्होंने बनाया है सातवें नंबर पर आकर। तो ऐसे में देखें बॉलिंग में दोस्तों ज़्यादा टीम इनसे यूज़ नहीं कर पा रही है और बैटिंग काफ़ी नीचे आती है, तो आप इनको ड्रॉप कर कर यहाँ से चल सकते हैं। इसके अलावा बात करेंगे दोस्तों सुनील के बारे में। यहाँ पर ये U C H I L लिखा है दोस्तों, ये सुनील है। इसके बारे में यदि बात करें तो सिंगापुर के लिए खेलता है खेलता है, राइट आर्म फास्ट बॉलिंग ये करता है और सातवें नंबर पर ये आपको बैटिंग करता हुआ देखने वाला है। पहले मुकाबले में छत्तीस, दूसरे मुकाबले में एक रन बनाया है, लेकिन सिंगापुर के लिए पहले मुकाबले में एक विकेट और दूसरे मुकाबले में एक विकेट अपनी टीम के लिए निकाल कर इन्होंने दिया है। तो ऐसे में ये प्लेयर आप अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों सिंगापुर के लिए खेल रहे हैं, सिंगापुर यहाँ पर मजबूत टीम रही है। अब बात करेंगे प्रकाश के बारे में। दोस्तों प्रकाश निश्चित तौर पर आपको टीम में शामिल भी करना है और दोस्तों आप इन्हें आराम से कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर कर चल सकते हैं क्योंकि ये फास्ट बॉलिंग करते हैं लेकिन डेथ ओवर्स में करते हैं। दोस्तों डेथ ओवर्स में विकेट के चांस काफ़ी ज़्यादा होते हैं, इसलिए ये एक ऐसा प्लेयर है जिसे आप कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई कर कर जरूर चल सकते हैं। पहले मुकाबले में छठवें नंबर पर, दूसरे मुकाबले में पाँचवें नंबर पर बैटिंग करने आए हैं। जैसा कि हम बता रहे हैं मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज स्कोर कर रहे हैं। दोस्तों इक्कीस और छप्पन रन दोनों मुकाबले में बनाए हैं और दोनों ही मुकाबले में तीन विकेट अभी तक निकाल कर दे चुके हैं। सबसे अच्छी बात दोस्तों चार ओवर ये कंप्लीट कर कर आपको दे रहे हैं, तो ये प्लेयर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, खासतौर पर हेड टू हेड और स्मॉल लीगों में। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे एस अजीज के बारे में। मलेशिया का ये कप्तान है। निश्चित तौर पर दोस्तों आपको ये कैप्टन और vice captain head to head team में बनाकर चलना है क्योंकि चौथे नंबर पर ये बल्लेबाजी कर रहे हैं। हालांकि पहले मुकाबले में पहली ही बॉल पर ये आउट हुए, लेकिन दूसरे मुकाबले में शानदार छप्पन रनों की पारी इन्होंने खेली है और दोनों ही मुकाबले में दोस्तों इन्होंने भरपूर बॉलिंग भी की है, सात ओवर फेंके हैं और पहले मुकाबले में दो विकेट निकाल कर दिए हैं। सबसे अच्छी बात राइट टाइम मीडियम बॉलिंग करते हैं, डेथ ओवर्स में ये बॉलिंग करते हुए आपको दिखने वाले हैं। तो इस प्लेयर को आप अपनी टीम में शामिल जरूर करें और हेड टू हेड स्मॉल लीगों में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर कर जरूर चलें। बात करेंगे दोस्तों एम शहादत के बारे में, तो पंद्रह ही परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है। दोस्तों ऑफ ब्रेक बॉलिंग तो कर रहे हैं लेकिन टीम इनसे बॉलिंग करवा नहीं रही है। ऑफ ब्रेक बॉलिंग करते हैं पर टीम इनसे बॉलिंग करवा नहीं रही है और पहले मुकाबले में पाँचवें और दूसरे मुकाबले में पाँचवें नंबर पर बैटिंग करने आए हैं। बारह और चालीस रन की पारी इन्होंने खेली है। दोस्तों माना कि रन बना रहे हैं लेकिन हमें ऑलराउंडर सेक्शन से और भी अच्छे प्लेयर हैं जिन्हें हम टीम में शामिल कर कर चलेंगे, तो उसी हिसाब से हम कोशिश करेंगे कि इस प्लेयर को ड्रॉप कर कर चलें, लेकिन हेड ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर कर जरूर चल सकते हैं।
दोस्तों रूपकपुरी को आप ड्रॉप कर कर चलें, क्योंकि पहले मुकाबले में दो ओवर फेंके कोई विकेट नहीं, दूसरे मुकाबले में दो ओवर फेंके कोई चार ओवर फेंके कोई विकेट इनको नहीं मिला है। लेकिन हाँ, ग्रैंड लीग में आप जरूर ट्राई करें, क्योंकि स्पिन बॉलिंग करते हैं दोस्तों, राइट टाइम स्पिन ये बॉलिंग करेंगे। एक ही परसेंट लोगों ने टीम में सेलेक्ट किया है। ग्रैंड लीग में ये आपके लिए डिफरेंट पिक का काम कर कर चल सकता है, क्योंकि स्पिन बॉलिंग करते हैं, चार ओवर पिछले ही मुकाबले में फेंके हैं, यदि एक दो विकेट निकालते हैं तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा दोस्तों अच्छा पिक ये यहाँ से रहने वाला है। बॉलर्स की बात करें तो यहाँ पर हम निश्चित तौर पर दोस्तों स्पिनरों को ही अपनी टीम में शामिल करेंगे। फास्ट बॉलर दोस्तों उसको लेंगे जो डेथ ओवर्स में बॉलिंग कर रहा है। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों कृष्णा के बारे में। लेग ब्रेक दोस्तों गूगली बॉलिंग करते हैं, इसलिए पहले ही मुकाबले में तीन विकेट निकाले हैं और दूसरे मुकाबले में हालांकि विकेट नहीं मिले हैं, लेकिन दोस्तों लेग ब्रेक गूगली कर रहे हैं, आराम से दोस्तों मलेशिया के बल्लेबाजों को फंसाने में ये कामयाब होंगे। आप इन्हें टीम में शामिल कर चल सकते हैं। बात करेंगे महबूब के बारे में। दोस्तों राइट टाइम मीडियम बॉलिंग करते हैं, दोनों ही मुकाबलों में चार चार ओवर फेंके हैं और दोनों ही मुकाबलों में एक एक विकेट निकाल कर दिए हैं। अब देखा जाए तो ये बॉलर ऐसा है जो डेथ ओवर्स में बॉलिंग कर कर आपको देने वाला है। मलेशिया की टीम पहले बल्लेबाजी करे तो ऐसे में आप इन्हें अपनी टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे अपन पी सिंह के बारे में। तो दोस्तों लेग ब्रेक ऑर्थोडॉक्स ये बॉलिंग करते हैं। पहले मुकाबले में तीन विकेट निकाले थे, दूसरे मुकाबले में हालांकि विकेट नहीं मिला है, पर चार चार ओवर कंप्लीट कर रहे हैं, तो आप इन्हें अपनी टीम में शामिल कर कर जरूर चलें। इसके अलावा रहमान दोस्तों ये भी slow left arm orthodox bowling करते हैं। पहले मुकाबले में एक विकेट और दूसरे मुकाबले में दो विकेट निकाले हैं। अब ये प्लेयर ऐसा है जिसे आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर कर चल सकते हैं। निश्चित तौर पर आप इन्हें अपनी टीम में शामिल कर कर चलें। इसके अलावा दोस्तों बालकरण बालकरण बास्करण की बात करें तो चौबीस परसेंट लोगों ने टीम में सेलेक्ट किया है। पहले मुकाबले में एक और दूसरे मुकाबले में भी एक विकेट टीम के लिए निकाल कर इन्होंने भी दिया है। दोस्तों जरवानी पाँच परसेंट लोगों ने टीम में सेलेक्ट किया है। दोस्तों दो ओवर फेंके पहले मुकाबले में, दूसरे मुकाबले में एक ही विकेट तीन ओवर में, तीन ओवर फेंकने के बाद एक विकेट निकाला है। दोस्तों जब आप टीम बना रहे हो, खासतौर पर ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन तैयार कर रहे हो, तो आपको इन दोनों ही सेक्शन से कम से कम सात प्लेयरों को लेकर चलना है। दोस्तों इन्हीं के आप alternate captain vice captain try करोगे तो आपके लिए काफ़ी मददगार ये रहने वाला है। एक सेफ टीम के तौर पर हमने आपके लिए टीम तैयार कर कर दी है, जिसमें हमने कैप्टन दोस्तों अजीज को बनाया है और वाइस कैप्टन प्रकाश को ट्राई किया है। चार बॉलर, तीन बल्लेबाज और एक विकेट कीपर के साथ हमने अपनी टीम तैयार की है। दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।